मैं RajeshSolanki मिराज इंस्ट्रूमेंटेशन का ओनर बोल रहा हूँ। और जैसे कि मैंने बोला था कि बताया था पहले ही कि मैं COVID19 के बारे में आज बात करने वाला हूँ। COVID19 का इफेक्ट किस तरह से हम सब पर हुआ है। मैं आशा करता हूँ कि सब लोग अभी हमारे जितने भी दोस्त हैं, फ्रेंड्स है, हमारे एम्प्लॉयज़ है, सब लोग अपने अपनी जगह पर जहाँ पर भी है अच्छी तरह से है और अच्छे हेल्थ में है। और मैं विश्वास है मुझे और मैं प्रार्थना भी करता हूँ कि सभी लोग अच्छी सेहत में बनाए रखेंगे और हम लोग सब मिलकर ये COVID19 का मुकाबला करेंगे। तो मेरा लाइव आने का पर्पस ये था कि मैं कुछ बातें क्लियर करना चाहता था कि COVID19 ये जो सिचुएशन आई है ये कोई मामूली सिचुएशन नहीं है। और हम लोग ये जो जनरेशन है, हमारी जनरेशन एक तरह से मैं कहूँगा स्पेशल जनरेशन है, मैं लकी नहीं कहूँगा बट स्पेशल जनरेशन है, because we are witnessing third world war. क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद पहली बार कभी ऐसा हुआ है कि पूरा lockdown, पूरा दुनिया ऑलमोस्ट lockdown हुआ है। आ, रेलवे कभी बंद नहीं हुई है मेरी लाइफ में, अभी तक मेरी जितनी उम्र हुई मैंने देखी, मैंने कभी हमारी मुंबई की लोकल रेलवे बंद नहीं हुई, अपनी पूरी इंडिया की रेलवे बंद नहीं हुई, लेकिन रेलवे बंद है, पूरी फ्लाइट बंद है, सब कुछ बंद है। ऐसा बंद क्यों हुआ है? क्योंकि डर से बंद हुआ है। और हम लोग आज बैकफुट पे हैं। बैकफुट पे इसलिए है क्योंकि आज हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है। आज ऐसा सिचुएशन आ गया है कि पूरी शहर में आ, शेर जैसे घूमते हैं, पूरे शहर में अगर शेर घूम रहे हैं और हमारे पास कोई हथियार नहीं है, हम लोग उनको मार नहीं सकते और तो हमारे पास कोई चारा नहीं है कि घर में बैठे। जब तक हमारे पास कोई हथियार तैयार नहीं हो और हम लोग उनका मुकाबला करने की तैयारी नहीं, मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं हो जाते, तब तक हमको घर के अंदर रहना पड़ेगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है हमारे सभी साथियों से कि they should be at home and हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे, क्योंकि मुकाबला तो करना पड़ेगा। कितने दिन तक हम लोग घर में बैठेंगे? क्योंकि घर में बैठने की भी एक लिमिट होती है, limit in the sense financial limit, क्योंकि कितने दिन तक हम लोग घर में बैठ सकेंगे? घर में बैठे जैसे it is like a किला, हम लोग हमारे किले में बैठे हैं, कभी ना कभी सामने वाले दुश्मन के ऊपर हमको हमला करना पड़ेगा और उसके लिए हमको तैयारी करनी पड़ेगी। तो दो तीन रीजन थी मेरे को एक बताने के लिए कि हम लोग ने एक मैनुअल बनाया है हमारी तरफ से, जिसको हमने मैनुअल का हमने नाम दिया है। इसका मैं सबको ये भी करूंगा, व्हाट्सएप भी करूंगा इसका पीडीएफ फाइल, जिसका हमने नाम रखा है manual to fight COVID-19। इसमें हम लोग ने हमारी तरफ से मुझे जो लगा, जितने तरीके से हम लोग COVID19 को फाइट कर सकते हैं वो तरीके हम लोग ने इसमें मेंशन किए हैं। और वो सब तरीके से मुझे पूरा विश्वास है कि COVID19 को हम लोग भले इमीडिएटली उसको हराएंगे तो नहीं, लेकिन हम लोग उसको पकड़ तो रखेंगे और हम लोग हमारा रोजमर्रा के दुनिया जिंदगी चालू रख सकेंगे। तो इस मैनुअल में हम लोग ने बहुत सारे पॉइंट इसमें लिखे हैं कि जैसे कि जब आप, आप, आप सब लोग जानते हैं कि इसमें केयर क्या लेना है, मतलब उसके ऊपर मैं ज्यादा कुछ बोलूंगा नहीं, क्योंकि ये हर जगह पे, हर व्हाट्सएप पे, सोशल मीडिया पे, गवर्नमेंट ने और हमने भी, हम लोग पिछले पंद्रह दिनों से या बीस दिन से जब से भी lockdown है तब से कंटिन्यूअसली व्हाट्सएप मैसेजेस भेज रहे हैं लोगों को और हमारे एम्प्लॉयज को, हमारे दोस्तों को, सबको जितनों को बता सकेंगे, जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग रखना जरूरी है, एवरी टाइम हैंड वॉश करना जरूरी है। कहीं पर भी पहले हमको आदत थी हाथ लगाने की, किसी को भी गले मिलते थे हम लोग, क्योंकि हम लोग हम लोग का देश ऐसा है कि हम लोग सबसे हम लोग का देश प्यार सिखाता है, सबसे बराबरी सिखाती है, इसलिए हम लोग गले मिलते थे सबके। लेकिन अभी हमको दूर किया है ये कोविड ने, और इसीलिए इस कोविड को हमको हराना है, किसी भी तरह से हराना है। तो हमने कुछ आ, आ, हमारे हमें जो लगा कि जिसको हम लोग ने, मैंने डॉक्टर से भी डिस्कस किया कि क्या क्या तरह से कर सकते हैं। तो पहला थिंग मैंने एक तो डाटा निकाला कि आ, अगर ये अगर हम लोग लड़ाई समझे, मैं इसको, इसको लड़ाई समझता हूँ। मेरा जनरली आदत है कि मैं कोई हमारा कॉन्ट्रैक्ट भी लेता हूँ, हमारा कोई प्रोजेक्ट भी लेता हूँ, तो उसको एक लड़ाई की तरफ से कंपेयर करता हूँ, क्योंकि उसमें भी हमको जीतना होता है। और ये तो बड़ी लड़ाई, मैंने कहा कि it is a third world war, शायद थर्ड वर्ल्ड वॉर भी इतना बड़ा नहीं होता जितना, जितना इफेक्ट इस कोविड ने किया, क्योंकि ये तो it is like a war happen by the third aliens to India, not India, to the earth. तो इसका मैंने थोड़ा स्टडी किया, तो इसमें मैंने देखा कि ये जो इन्फेक्शन है COVID19, ऑफकोर्स अपना थोड़ा गलती तो हो गया कि हम लोग ने इसको आ, हम लोग, मैं हमेशा हम लोग कह रहा हूं, मैं कहीं कभी भी नहीं कह रहा हूं कि गवर्नमेंट, इसका रीजन ये है कि हम लोग का गलती हुआ है हम लोग एनालाइज करने में, क्योंकि इसमें से पूरी दुनिया में किसी ने, किसी भी कंट्री ने, मतलब पावरफुल से पावरफुल, टेक्नोलॉजी से पावरफुल, नॉलेज से पावरफुल, यूरोपियन कंट्रीज ले लो, अमेरिकन कंट्रीज को ले लो, किसी को अंदाजा नहीं आया ये कितनी ताकतवर है ये COVID19 और कितना बर्बाद कर सकता है। Comparatively India has done better, लेकिन मेरा कहना है कि इससे भी बेटर हम लोग कर सकते थे अगर हम लोग पहले ही बंद कर देते हमारे इंडिया को सब तरह से, तो हम लोग शायद हमारे फोर्ट में आज सुरक्षित रहते और हम लोग बाकी लोगों को हेल्प कर सकते। अनफॉर्चुनेटली दुनिया में आज कोई भी कंट्री ऐसा नहीं है कि जो सेफ है, किसी कोई भी ऐसा कर नहीं पाया। आ, तो अभी अपने पास कोई अल्टरनेटिव नहीं है, क्योंकि दुश्मन हमारे घर के अंदर है, मतलब देश के अंदर है, और हमको उससे मुकाबला करना है। तो इसका जब मैंने स्टडी किया तो मैंने देखा इसमें अगर इन्फेक्शन होता है सेवेंटी, सौ आदमी का अगर इन्फेक्शन होता है तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 75% आदमी 60 एज के अबो होते हैं।
75% आदमी होते हैं 60 एज के अबे 60 साल के उम्र के ज, अ, से जो ज्यादा है उनको COVID19 इफेक्ट करता है। जितनों जित, अ, मतलब मैं उनका डेथ रेशियो देखा तो 60 साल के ऊपर की उम्र को उन्होंने किया, उसमें भी 75% मैंने बोला, लेकिन उसमें भी 50% ऐसा है जो 75 के एज के ज्यादा है लोगों के ऊपर ज्यादा करता है असर, और बाद में 85 परसेंट, 85 एज के ऊपर और ज्यादा करेगा। और बिलो 20 इसका असर बहुत ही कम है कंपैरेटिवली, मतलब टोटल अभी तक जो इंसिडेंट हुआ है उसके कंपैरेटिवली ये 8% है, बिलो 60 हम लोग लेते हैं तो ये 17% है। तो हम लोग को एक ध्यान में आया कि इसको फाइट करने के लिए सबसे जरूरी है कि हमारे जो सीनियर है, हमारे जो बुजुर्ग है, इनको हमको हमसे कुछ दिनों के लिए, जब तक हमारे पास कोई सॉल्यूशन नहीं है, इसको हराने के लिए हमारे पास कोई हथियार नहीं है, तब तक हमको हमारे बुजुर्ग को बचाना पड़ेगा, उनको हमको आइसोलेट करना पड़ेगा। आइसोलेट इन द सेंस हमको उनको बहिष्कृत नहीं करना है, लेकिन उनको सुरक्षित जगह पे रखना है, अपने से दूर रखना है। मेरी पर्टिकुलरली हमारे वर्कर्स को भी गुजारिश है, हमारे वर्कर्स भी डरे हुए हैं। सब साइड पे देखता हूं मैं, मैं भले मेरा डायरेक्ट बात नहीं होता है, लेकिन मैं हमेशा, आपको लगता होगा कि मैं, क्योंकि सबसे बात करना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि एक से बात करूं तो दूसरे को बुरा लगेगा, इसलिए मैं, लेकिन मैं पूरा इंफॉर्मेशन रखता हूं सबसे बारे में, सब साइड के बारे में, तो मुझे पता है कि डर है सब में। और आ, लेकिन जितना डर है उतना डर होने की जरूरत नहीं है। इसकी रीजन मैं बता रहा हूं, क्योंकि हमारे यहाँ पर जितने वर्कर्स हैं, मेरे ख्याल से हार्डली कोई वर्कर है जो 50 साल के ऊपर है, ज्यादातर वर्कर 50 से नीचे है और 90% वर्कर 40 के नीचे होंगे, 40-45। तो उन लोगों को COVID19 से डरने का ऑलमोस्ट कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि टोटल जो डेथ रेट है उसमें इस एज के जो लोग हैं उनका डेथ रेशो है सिर्फ 0.5%। मतलब समझो, मैं ये नहीं कह रहा हूं उनको कोई, उनको वायरस अटैक नहीं करेगा, अटैक जरूर करेगा, लेकिन उनका डेथ रेशो कम है। लेकिन उनको भी बचना इसलिए है क्योंकि अगर वो अपने आप को नहीं बचाएंगे तो पूरी की पूरी उनके साथ में जितने लोग होंगे उनको सबको ये अटैक करेगा। और हम कोविड को डेथ रेट की वजह से नहीं डरते, वैसे भी आपको डेथ रेट एक बड़ा रीजन है। जैसे हम लोग ने देखा इटली में 12% हुआ, 14% 12% के आसपास डेथ रेट हुआ, काफी बड़ा है। ऑफकोर्स इटली के रीजन अलग है, इटली में मेजोरिटी पॉपुलेशन उनका एज, एज ज्यादा है, मतलब 70 ईयर के ऊपर वाले लोग वर्किंग, वर्किंग लोग हैं, मतलब वो रेगुलर रोजमर्रा के काम करते हैं, ट्रैकिंग करते हैं, जॉब करते हैं। अपने यहाँ पर वैसा सिचुएशन नहीं है, तो वो सिचुएशन मेरे, मेरी उम्मीद से यहाँ पर आएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर वर्किंग लोग नहीं है। और वर्किंग लोग नहीं होने से उनमें इन्फेक्शन भी नहीं फैलता, क्योंकि वो जनरली वो एज के लोग अपने यहाँ पर इंडिया में घर में ही रहते, इसलिए सुरक्षित रहेंगे। तो अपने को भी देखना है कि अपना कॉन्टैक्ट उनसे कम रखें। तो मेरा सब साइट के वर्कर्स से भी गुजारिश है कि अगर जो जिस साइट पे है वही साइट पे रुके, वो साइट से मूव नहीं करे, तो वो उनका फायदा भी करेंगे, उनको भी बचाव करेंगे, क्योंकि मूव करते जाएँगे। अभी क्या होगा पागलपन, क्योंकि इंडिया में जनरली क्या करते हैं लोग, जैसे कि मॉब की तरह से घूमना चाह, मॉब की तरह से एक्शन लेते हैं। लेकिन फॉर्चुनेटली हमारे वर्कर्स बहुत ही होशियार है, ऐसा मैं कहूँगा, क्योंकि हमारे जितने साइट है वहाँ उसी वो सभी साइट से अभी तक कोई भी वर्कर भागा नहीं है फॉर्चुनेटली। और उन्होंने फॉर्चुनेटली इन सेंस ये अच्छा काम किया उन्होंने, उनके लिए भी अच्छा काम किया। जो भागे कुछ एक अराउंड मेरे हिसाब से सत्तर अस्सी लोग भागे और सब अलग अलग जगह पे फंस गए। कोई ट्रेन में कोई जगह पे उतर गया लेकिन उसको आगे में जाना था, तो कोई दिल्ली में उतर गया, कोई कहीं पे उतर गया, पैदल पैदल जाना पड़ा दो दो दिन। मतलब आप सोचो कितनी तकलीफ होगी। तो और ऐसी कंडीशन में जब सब कुछ बंद है और खाना बंद है, होटल बंद है, ऐसी कंडीशन में जब जाना बहुत मुश्किल है। और आगे में भी होगा। समझो अभी अभी जहाँ तक मेरा अंदाजा है कि गवर्नमेंट को काम चालू करना पड़ेगा। इसका रीजन मैं बताता हूँ क्यों काम चालू करना पड़ेगा, मतलब साइट का काम चालू होगा, आ, उसका रीजन एक तो lockdown हमारा 21 दिन का lockdown अभी खत्म हो रहा है, एक दो दिन में 21 दिन का lockdown खत्म होगा। ये lockdown 21 दिन का lockdown कोई मजाक नहीं है। 21 दिन का lockdown का मतलब है आपको, आप जो न्यूज़पेपर देखते होंगे तो आप देखते होंगे कि अगर अपना जीएसटी कलेक्शन 5000 करोड़ कम हो जाता है तो हेडलाइन आ जाती है इकोनॉमिक टाइम्स पे, इस महीने का जीएसटी कलेक्शन 5000 करोड़ से कम हो गया। लेकिन ये 21 दिन के lockdown में हम लोग ने, हमारी कंट्री ने 300 से 400 लाख करोड़ रुपए का नुकसान किया। नुकसान हुआ, ये बंद, सब कुछ बंद होने से वो नुकसान तो हुआ, इनडायरेक्ट नुकसान उससे भी ज्यादा हुआ होगा। ऊपर से उनको और खर्चा करना पड़ा, ऑलमोस्ट 300 लैक्स का खर्चा करना पड़ा, लोगों को पैसा देना पड़ा, और उसके बावजूद भी ये बहुत ही कम है जिस तरह से का ये वायरस है। बाद में अभी भी हमारे पास शॉर्टेज है, मेडिकल इक्विपमेंट के शॉर्टेज है। ऑफकोर्स गवर्नमेंट, मैं कहूँगा, मैं इस बार गवर्नमेंट वर्ड यूज कर रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया, lockdown किया। और, और मतलब मैं गवर्नमेंट में ये नहीं कह रहा हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट, सभी गवर्नमेंट, मैं गवर्नमेंट का मतलब है कि हमारे लोगों ने, सेंट्रल गवर्नमेंट होने दो, स्टेट गवर्नमेंट होने दो, लोकल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होने दो, सभी लोगों ने एक साथ मिलके काम किया है, जिसकी वजह से हुआ यह है कि ऐसा लगता ही नहीं है कि किस पार्टी का गवर्नमेंट है, किसका काम, ऐसा लग रहा है कि हमारे ऊपर हमला हुआ है और हम लोग सब इकट्ठा उसके ऊपर जवाब दे रहे हैं। तो this is a unique situation और ये बहुत ही अच्छा, मेरे को बहुत अच्छा फील हुआ कि यहाँ पर कभी भी अरविंद केजरीवाल जी, अ, अ, अपने उद्धव ठाकरे जी, मोदी जी सब साथ में मिलते हैं, साथ में डिस्कस करते हैं और किस तरह से इसको फाइट करें, इसके ऊपर डिस्कशन चलता है। तो मेरा सबसे गुजारिश है कि हम सबको सोल्जर बनना पड़ेगा, सबको इस लड़ाई में, क्योंकि इस लड़ाई में हम है ही, क्योंकि लड़ाई का हिस्सा होना है, लड़ाई में जाना है नहीं जाना है, इसका तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। सिर्फ रोल अलग होगा। जैसे कि होता है ना कि जब एक्चुअली लड़ाई होती है तो जिसके पास गन होता है, टैंक होते हैं, वो, वो मैदान में जाते हैं, डायरेक्टली एक्शन, डायरेक्ट एक्शन में आते हैं। लेकिन वहां पर समझो हम लोग जाए और हमारे, हमारे लोग जाए और हमारे लोग ही के पास गन वगैरह है, तो नेचुरली हम लोग उनको तकलीफ देंगे।
अभी क्या हो रहा है कि डायरेक्ट फाइट करने वाले कौन है? तो ये डॉक्टर्स है, नर्सेस है, ऑल मेडिकल स्टाफ है, जो ग्रोसरीज वाले है, जो सैनिटरी वर्कर्स है, जो काम क्लीनिंग काम करते हैं, जो रेगुलर, उनको बाहर जाना जरूरी है। तो दे आर द फ्रंट, जो मैं कहूँगा कि ये लड़ाई में एक्चुअली फ्रंट वो संभाल रहे हैं। हम लोग को तो बैकग्राउंड का काम करना है, तो हमारा काम बहुत आसान है कंपेयर टू उनके, क्योंकि वो लोग डायरेक्टली लड़ाई पे फ्रंट कर रहे हैं। हम लोग ये लड़ाई का सोल्जर कैसे बन सकते हैं? हम लोग सोल्जर इस तरह से बन सकते हैं। मेरा सभी से गुजारिश है कि प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड हो या चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड हो, उसमें हमसे जो बन सके वो देना चाहिए। लोग मुझे कहेंगे भाई हमारे पास तो खाने के पैसा नहीं है, अभी हमारी कंडीशन इतनी खराब हो रही है, सैलरी का मुश्किल हो रहा है, सभी का कंडीशन खराब है, क्योंकि ये लड़ाई होती है। लड़ाई देखो, हर एक को एक मन होता है कि हम उस समय होते तो ऐसा करते। हमेशा देखा है, हम भी बच्चे थे, पढ़ते थे, इंडिपेंडेंस का पढ़ा, इंडिपेंडेंस का हिस्ट्री पढ़ा है, अठारह सौ सत्तावन का जो फाइट हुआ था वो देखा है, शिवाजी महाराज का टाइम देखा है, महाराणा प्रताप जी का टाइम देखा है। हमको लगता था अगर उस समय हम होते तो हम ऐसे लड़ते, लेकिन अभी अपने को मौका मिला है हमको, क्योंकि और जब भी लड़ाई होती है तो ये सब स्केरसिटी होगी और स्केरसिटी के बावजूद अपने को इसमें जाना पड़ेगा। तो मैं ये कहता हूँ जिसको बिल्कुल नहीं है, लेकिन फिर भी आदमी खाना तो खाता ही है, जिसको सिगरेट की आदत है, सिगरेट आपको बहुत मुश्किल है आज की तारीख में सिगरेट दारू मिलना, लेकिन फिर भी मैं देख रहा हूँ कुछ लोग फोटो तो मैं देखता हूँ व्हाट्सएप पे आते रहते हैं, पीते रहते हैं, तो वो अवॉइड करे, एक दिन भी नहीं किए तो सौ रुपया भी अगर बचता है तो सौ रुपया डोनेट करो। मैं कहूंगा जो आदमी सौ रुपया भी देता है ना, तो वो हो गया इस पार्ट में सोल्जर हो गया और उसने इसमें अपना योगदान दिया। मेरे को उससे ज्यादा किसी से उम्मीद ही नहीं है। हंड्रेड रुपीज भी कोई देता है तो वो उसने बहुत बड़ा काम कर दिया नेशन का। वो, वो एक तरह से उसने एक डॉक्टर का, डॉक्टर जो काम करे, क्योंकि देखो आज की तारीख में देखा जाए तो डॉक्टर एक सपोर्टिंग एक्टर का काम कर रहा है, क्योंकि डायरेक्टली हम लोग इस कोविड के ऊपर कुछ नहीं कर पा रहे हैं। हम सबको पता है कि इसके ऊपर इलाज नहीं है, तो हम लोग जिसकी, जिसका जो बोलते हैं ना, जिसकी लाठी उसकी भैंस, वैसा वाला वैसा वाला चल रहा है। जिसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है, जिसका जिसमें दम ज्यादा है, वो जीता है। डॉक्टर तो सपोर्टिव सिस्टम जो देते हैं, जैसे कि मास्क दे देंगे, ऑक्सीजन दे देंगे, वेंटिलेटर दे देंगे, ये सिस्टम से आदमी को बचाते हैं। तो अपने को आ, अपना इम्यून सिस्टम कैसे बढ़ाए, तो मैं यही हम लोग ने मैनुअल में लिखा है जो फाइट करने के हिसाब से क्या होना चाहिए। तो इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए अपने को मेडिटेशन करें, एटलीस्ट आधा घंटा मेडिटेशन करें। मैंने मेडिटेशन का भी लिए भी एक लेक्चर भी ऑनलाइन एक हफ्ते पहले ही दिया था, और हो सकता है उसके ऊपर मेरे पास एक्चुअली मेरे को काफी बताना है, लेकिन मैं हर चीज हो सकता है कुछ दिनों के बाद बताऊंगा।
और आधा घंटा कम से कम एक्सरसाइज करें। हो सकता है जो कुछ लोग ज़्यादा एक्सरसाइज जिनकी आदत है करते हैं तो करें, लेकिन खाने के टाइम पे पर्टिकुलरली साइट्रस फूड ज़्यादा खाए। ये देखो, I am not a doctor, लेकिन मैंने, मेरे डॉक्टर दोस्त बहुत हैं, हमारा क्लब है ठाणे हिल्स, उसमें हमारे 15-20 डॉक्टर्स हैं, उन सभी से मैंने, जिसमें से कुछ कोरोना वायरस स्पेशलिस्ट भी बनाए गए हैं, मतलब सी गवर्नमेंट पैरेलली अपना काम कर रहा है। उनसे मैंने पूछा कि क्या किया जा सकता है, तो उन्होंने कहा कि साइट्रस फूड मतलब होता है लेमन जूस। लेमन कोई बहुत ज्यादा महंगा, आजकल तो सभी वेजिटेबल्स सस्ते हैं क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन बंद है। ऑरेंजेस, लेमन जूस, ये सबको जितनी मात्रा में ज्यादा ले सकते हैं वो लेना चाहिए। सी, इसे मैं ये नहीं कहूंगा कि इससे कोरोना वायरस मरने वाला है, अपना इम्यून सिस्टम बढ़ेगा। इम्यून सिस्टम हमेशा विटामिन सी से बढ़ता है, ऐसा मुझे डॉक्टरों ने बताया गया है। तो अपना इम्यून सिस्टम, जो जिसका इम्यून सिस्टम जितना ज्यादा अच्छा होगा, वो अगर किसी वजह से ये कोरोना वायरस उसको पकड़ लेता है तो बच जाएगा। ऑफकोर्स अपने को ऐसी पोजीशन में आना ही नहीं है कि अपने को किसी तरह से कोरोना वायरस या इस COVID19 का इफेक्ट अपने ऊपर हो, तो कैसे नहीं होगा। तो वो उसके लिए हम लोग अलग-अलग अपना वर्क प्रोसीजर भी बना रहे हैं। अभी तक हम लोग जो काम कर रहे थे वो उसमें सेफ्टी मैनुअल था, अपना सेफ्टी मैनुअल था, और सेफ्टी से, हर सेफ्टी से हम लोग काम करते थे। लेकिन सेफ्टी मैनुअल अभी उतने ही पेज बढ़ जाएंगे मैं कहूंगा, क्योंकि अभी सेफ्टी मैनुअल में ये COVID19 से सेफ्टी कैसे रखनी है और काम कैसे करना है वो आना जरूरी पड़ेगा। क्योंकि और ये lockdown हम कंटिन्यूस तो रख नहीं सकते। lockdown गवर्नमेंट ने रखा, बहुत अच्छा किया, शुरू में इसका स्पीड बहुत कम कर दिया। उस पीरियड में मुझे पूरी गारंटी है कि हमारी सरकार ने प्रॉपर प्रोविजन की होगी बाकी की मेडिकल इक्विपमेंट जितनी उनकी ताकत है उन्होंने, इसलिए मैंने कहा कि जितनी उनकी ताकत है, क्योंकि अपनी ताकत उतनी नहीं है जितनी इटली, फ्रांस, अमेरिका, ये जो गवर्नमेंट, इवन चाइना, उनकी जितनी ताकत उतनी नहीं है। इसलिए मैं कहा कि अपने से जितना बन सके देना चाहिए। भले आप हंड्रेड रुपीज देते, एक मास्क भी अगर ले सकता है, क्योंकि अभी शॉर्टेज आ रही है, मेडिकल इक्विपमेंट्स की भी शॉर्टेज है, ऐसा सुनने में आता है हमको। ऑफकोर्स गवर्नमेंट अपनी पूरी ताकत लगा रहा है, उसमें कोई डाउट नहीं है, और वो बहुत अच्छी तरह से कर रहा है, लेकिन अपना जो जिम्मेदारी है वो अपने को निभाना पड़ेगा। और ये हर एक मैनुअल जो मैंने कहा कि जिस तरह से हम लोग ट्रे वर्क करते हैं, केबलिंग करते हैं, तो उसमें अपने को एक प्रोसीजर ढूंढनी पड़ेगी, बनानी पड़ेगी। अपने जो सेफ्टी वाले लोग हैं, सेफ्टी सुपरवाइजर्स, उनको भी मुझे कहना कहना है कि they should find out ways how the work can be done without getting affected by the corona virus या ये COVID19। ऑफकोर्स ये जो जिस तरह से कंस्ट्रक्शन वर्कर हम लोगों ने देखे कि बड़ी बड़ी संख्या में, लाखों की तादाद में भाग गए, इसमें गलती है, अपना ही गलती है, क्योंकि हम लोग ने उनको, क्योंकि ये पर्टिकुलरली बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के वर्कर लोग भा, भागे हैं, इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन के वर्कर्स नहीं भागे। अभी भी हमारे जितने वर्कर्स हैं इंडस्ट्री में, जितने हजार बारह सौ जितने वर्कर्स हैं, वो हमारे पास भी है, जितने हैं उतने हैं। एल एन टी के पास भी दस पंद्रह हजार, बीस हजार, एक लाख कितने होंगे I don't know, लेकिन वो नहीं भागे हैं। वो अगर भागते तो और बड़ा हैवाक हो जाता, लेकिन वो लोग नहीं भागे क्योंकि उन, उनके पास वो ज्यादा समझदार है, ऐसा मैं समझता हूँ कंपेरेटिवली। उनको समझ थी कि भागने से और ज्यादा मुश्किल हो जाएगी और हमको वायरस पकड़ लेने की चांसेस और ज़्यादा हो जाएगी। और हम घर जाएँगे तो हमारे जो माँ बाप है, जो बुजुर्ग है, उनको ये वायरस पकड़ने की हमारी वजह से, क्योंकि ऐसे है, ऐसे काफी किस्से मैंने काफी हमारे दोस्तों से जो लंदन में है, अमेरिका में उन्होंने बात किया, काफी लोग ऐसे हैं यंग जो 25 साल के, 30 साल के, उनको वायरस हो गया और ठीक भी हो गया, उनको मालूम भी नहीं पड़ा। लेकिन होता क्या है, उनको कोई तकलीफ नहीं होती, लेकिन वो लोग फैलाते तो है, तो उनको मालूम ही नहीं पड़ेगा कि उनको रास्ते से जाते हुए उनको वायरस पकड़ लिया और वो घर पे गए, उनको मालूम ही नहीं पड़ेगा, लेकिन उनको घर वालों को बीमार कर देंगे। तो मेरे, मुझे सबसे गुजारिश है कि एटलीस्ट और 3-4 महीने रुक जाए, क्योंकि तब तक कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकल आएगा। और हम लोग इसके ऊपर डॉक्टर सब रिसर्च कर रहे हैं, सब इतनी दुनिया के डॉक्टर्स इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं, इसके ऊपर सोल्यूशन निकलेगा। उसके बाद आप जाइए, सब घर आपका है, आपको जाना ही है, लेकिन तब तक आप मत जाइए, क्योंकि ये ट्रेन वगैरह भी इतना दिन बंद नहीं रख सकेंगे, कितना दिन बंद करेंगे। और अगर अपने को प्रॉपरली कंस्ट्रक्शन चालू करना है तो वो तभी चालू हो पाएगा अगर ये सभी स्टेट्स डिसाइड करते हैं। अभी पता नहीं मेरे को, I am not sure कि अगले नेक्स्ट 15 दिन में पूरी तरह से चालू हो पाएगा नहीं हो पाएगा। वापस फिर से जो हमारे जो क्लाइंट है, गवर्नमेंट है, उनको भी हमारा गुजारिश है कि ये पहले जैसा नहीं हो पाएगा। अभी जो खर्चे में हम लोग साइट चलाते थे उतनी खर्चे में हम लोग उससे काफी गुना खर्चा बढ़ जाएगा, क्योंकि इतनी सारी सेफ्टी हमको लेनी पड़ेगी, वो सब, वो सब कंसिडरेशन हमको करना पड़ेगा। पहले जो जिस तरह से हम लोग वर्कर को ट्रांसपोर्ट करते थे, एक बस में समझो 50 को लेके जाते थे, अभी हमको डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ेगा, हो सकता है हमको 20-25 आदमी को ही लेके जाना पड़े। तो ये सब तकलीफें आने वाली है। I don't know, उसमें वो लोग ज्यादा सोचते होंगे, उन्होंने सोचा ही होगा किस तरह से मैनुअल होने चाहिए, किस तरह से प्रोसीजर होनी चाहिए और किस तरह से काम होगा। लेकिन ये काम जल्दी स्टार्ट होना भी चाहिए, क्योंकि आ, ऐस, ऐसा भी तो नहीं चलेगा। इकोनॉमी तो अभी, और मेरे ख्याल से गवर्नमेंट भी उसी रास्ते में सोच रहा है, इसीलिए पहले आ, आ, हमारे प्राइम मिनिस्टर का नारा था जान है तो जहान है, और अभी उन्होंने नारा चेंज किया, बोला है जान भी और जहान भी। इसका मतलब हमको दोनों को बचाना है, दोनों को बचा के चलना है। तो और ज्यादा मैं बात आपका टाइम नहीं लेना चाहता हूँ। मेरा फिर से वही कहना है सबको कि ये मैनुअल जो मेरे पास है वो मैं सबको सर्कुलेट करूंगा। व्हाट्सएप मेरा जितना व्हाट्सएप ग्रुप है सब में मैं ये बांटूंगा, जिसमें जितना लोग केयर ले सकते हैं वो ले। और, और एक बात इंपॉर्टेंट बात था जो मुझे बताना था, ऐसी जब भी प्रॉब्लम आती है, ये सदियों में एक बार आती है। आ, मतलब जो, जो टॉपिक से मैं थोड़ा हट गया, जैसे मैंने कहा कि जब 1850 में अपने को भी लगता था कि हम वो विटनेस करें, अभी हम लोग ये विटनेस कर रहे हैं ऐसे प्रॉब्लम को, और इसमें से हमेशा कुछ अच्छा निकल के आता है। हम लोग ने देखा होगा शिवाजी महाराज जो महाराष्ट्र का भगवान अभी मानते हैं, लेकिन अगर मुगल नहीं होते और मुगलों ने तकलीफ नहीं दी होती इधर के लोकल पब्लिक को, तो शिवाजी महाराज नहीं बने होते। अगर अंग्रेज नहीं आते तो हमें, हमें महात्मा गांधी नहीं मिलते, और ये वर्ल्ड वॉर टू नहीं होता तो चर्चिल नहीं होते।
और समाज में बहुत सारी दुहिया और बहुत सारे प्रॉब्लम नहीं होते तो हमारे मोहम्मद पैगंबर साहब नहीं आते। वैसे ही श्री राम जी को जो हमारे भगवान है, उनको चौदह साल का वनवास नहीं होता तो श्री राम जी भगवान श्री राम नहीं कहलाते। ये सब जो चीज वो कर पाए, ये सभी के पीछे कुछ ना कुछ रीजन है। तो ये जो स्केरसिटी है, ये जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम के पीछे हमेशा अपॉर्चुनिटी होती है। और मेरा अभी तक का जितना बिजनेस मैंने हमने ने किया है, जितने बार भी प्रॉब्लम आए हैं, जितने प्रॉब्लम मैंने देखे हैं, वो प्रॉब्लम से हमेशा हम लोग और स्ट्रांग बन के आए हैं। जब भी मैंने हम लोग ने प्रॉब्लम, बड़े बड़े प्रॉब्लम दिखे, और मेरी आदत रही है जिधर भी प्रॉब्लम दिखो उधर मैं जाता हूँ। ऐसा मेरा जैसे कि मैंने एग्जांपल के तौर पे श्रीलंका में हम लोग ने काम किया, हम लोग ने जामनगर में जब साइक्लोन था तब काम किया, आसाम में कोई काम नहीं कर रहा था तब हमने आसाम में किया, नाइजीरिया में प्रॉब्लम है करके मालूम पड़ा करके मैं खास नाइजीरिया में गया, तो लीबिया में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम था तब हमने लीबिया में काम किया, हमने इराक में काम किया जब वो वर्ल्ड वॉर सॉरी अमेरिका और इराक का वॉर चल रहा था। आ, तो ये और उसमें अगर हम लोग प्रॉपर प्लान से चले तो हम लोग किसी को भी डिफीट कर सकते हैं। और कोई भी जो दिखने को प्रॉब्लम दिखे, जैसे इवन मैंने बिजनेस चालू किया था तभी बहुत ही मंदी थी, सब लोग ने मुझे कहा कि भाई बिजनेस मत चालू करो, मंदी है, लेकिन मुझे लगा मंदी है तो बड़े बड़ी कंपनी को प्रॉब्लम होगा, तो उसमें हमें फायदा हुआ और उसका वो लोग जो काम नहीं ले पा रहे थे हम लोग वो ले पाए। वैसा ही ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम से भी कुछ ना कुछ होगा, अच्छा ही होगा। यही क्योंकि ईश्वर है, अल्लाह है, यीशु है, ख्रिस्त है, सभी भगवान जो हम मानते हैं वो है ही, और वो भी ये देख ही रहे हैं, वो हमारी परीक्षा ले रहे हैं और ये परीक्षा में हमें उत्तीर्ण होना है, जो कोविड को पर्टिकुलरली हराना है, तो जो इंस्ट्रक्शंस गवर्नमेंट ने दिए हैं उसका स्ट्रिक्टली फॉलो हम लोग करेंगे तो उनका भी काम आसान हो जाएगा और हमारा भी जिंदगी आसान हो जाएगी। तो उसके साथ ही आपका ज्यादा समय नहीं लेते हुए मैं आपको गुड नाइट कहना चाहूंगा और ये लाइव चैट से मैं निकलूंगा। और मेरे को रिक्वेस्ट आई थी लास्ट टाइम की पर्टिकुलरली हम मिराज की स्टोरी बताएं, तो नेक्स्ट टाइम जरूर मैं मिराज की स्टोरी लेके आऊंगा और वो हमारे वीपीएम एल्यूमिनी, शायद वीपीएम एल्यूमिनी के वेबसाइट, वीपीएम एल्यूमिनी के फेसबुक के से जाके या मिराज के फेसबुक से जाके मैं कहूंगा। ऑफकोर्स ये ये वाला मैं मेरे पर्सनल फेसबुक पे गया इसलिए क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड सर्कल काफी बड़ा है और ये जो पॉइंट ऐसा है इसने अफेक्ट सबको किया है। इसमें पर्टिकुलरली नहीं कोई हमारे एम्प्लॉय इफेक्ट हुए हैं और इंडिया के एम्प्लॉय या महाराष्ट्र के एम्प्लॉय इफेक्ट हुए हैं या हमारे दोस्त, पूरी दुनिया इफेक्ट हुई है। इसलिए मैंने ये इस इधर लाइव जाने के लिए पर्सनल फेसबुक किया पसंद प्रेफरेंस दिया, because more than four thousand friends है मेरे इसमें, तो जितने ज्यादा लोगों को मैं बता सकूं उतना मेरे को लगा कि ठीक है, अच्छा है। और बस मैं सबको कहूँगा कि be home, be at home and be safe and और घर में रह के अपने को जितना काम कर सकते काम करना चाहिए, क्योंकि काम हम सिर्फ हमारे लिए नहीं करते, देश के लिए भी करते हैं। क्योंकि हम सब सिर्फ बैठेंगे तो अल्टीमेटली ये प्रेशर तो देश के ऊपर ही आने वाला है, और ये प्रेशर जब फट जाएगा तो फिर हम लोग कंट्रोल के इसमें नहीं रहेंगे। अभी तो फिलहाल फॉर्चुनेटली हम लोग अभी भी कंट्रोल में हैं और मेरा खुदा से, भगवान से, ईश्वर से प्रार्थना है कि कंट्रोल में रहें और कंट्रोल में रहते हुए ही हम लोग अपनी तरक्की करें। Thank you very much मेरा आपका टाइम देने के लिए और मुझे सुनने के लिए।